Good morning, dear students. Now let us start the rest reading of this lesson, and I will complete the reading of this lesson today. But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब है कि लेखक जब खुशवंत सिंह जब विदेश पढ़ने के लिए गया तो उसे यह उम्मीद नहीं थी कि वो जब पाँच साल बाद अपनी पढ़ाई समाप्त करके आएगा तो वो अपनी दादी से मिल पाएगा, क्योंकि वो बहुत वृद्ध थी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, अर्थात उनकी जब वो लौट कर आया तो उसकी दादी जो थी वो उसको मिली, अर्थात वो एक्सपायर नहीं हुई थी। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। After five years I came back back home and was met by her at the station. पाँच साल बाद जब मैं मिला तो मेरी मुलाकात अपनी दादी माँ से स्टेशन पर हुई। She did not look a day older, वो मुझे एक साल एक भी दिन और वृद्ध नजर नहीं आ रही थी, अर्थात जैसा मैंने उसको पाँच साल पहले देखा था बिल्कुल उसी उम्र की वो आज भी लग रही थी। She still had no time for words, अभी भी वो ज़्यादा बातें नहीं करती थी। And why and while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayers. जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों में लिया तो मैं उनके द्वारा जो वो भगवान के भजन गा रही थीं, मंत्रों का जाप कर रही थी, उनको मैं सुन पा रहा था। Even on the first day of my arrival, her happiest moments were with her sparrows, whom she fed longer and with frivolous rebukes. जब मैं लौटा तो मैंने देखा कि जिस दिन मैं लौटा तो मैंने देखा कि सभी लोग घर में खुश थे कि मैं आया हूँ, लेकिन मेरी दादी के लिए सबसे खुशी का समय वह था जब वह स्पैरो पक्षियों को, गौरैया पक्षियों को रोटी खिला रही थी। वो समय अभी भी उसके लिए सबसे ज़्यादा प्रसन्नता का समय था, अर्थात उस समय वो बहुत प्रसन्न थी। अर्थात कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जब लेखक पाँच साल के बाद घर लौटा तो दादी माँ खुश थीं, परिवार के सभी लोग खुश थे, लेकिन मेरी दादी माँ उस समय भी सबसे ज़्यादा प्रसन्न उस समय थीं जब वह चिड़ियों को रोटी खिला रही थी। In the evening a change came over her. शाम के समय उनमें एक परिवर्तन नजर आया। She did not pray. शाम को उन्होंने प्रार्थना नहीं की, भगवान की पूजा नहीं की। She collected the she collected the women of the neighbourhood. उन्होंने आसपास की महिलाओं को एकत्र किया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना ढोलक मंगवाया। एंड स्टार्टेड टू सिंग, और उसको बजाना शुरू किया। For several hours she thumped the sagging skins on the Dilapidated drum and sang of the homecoming of warriors. और घंटों तक वह उस ढोल को अन्य महिलाओं के साथ बजाती रहीं और मेरे घर आने की खुशी में गीत गाती रहीं। We had to persuade her to stop to avoid overstraining. हमें दादी को समझाना पड़ा कि वो ज़्यादा ढोलक ना बजाएं, ज़्यादा काम ना करें, इससे उनकी तकलीफ बढ़ जाएगी, उन पर वो बीमार हो सकती हैं। That was the first time since I had known her that she did not pray. लेखक कहता है वो पहला दिन था जब मैंने इस चीज़ को देखा, महसूस किया कि उन्होंने आज शाम को भगवान से प्रार्थना नहीं की। The next morning she was taken ill. अगले रविवार, अगले ही सुबह वो बीमार हो गई। It was a mild fever and doctor told us that it would go. उनको हल्का सा बुखार था और डॉक्टर ने बताया कि ये बुखार जल्दी ही ठीक हो जाएगा। But my grandmother thought differently. लेकिन मेरी दादी माँ कुछ अलग ही सोच रही थी। She told us that her end was near. उन्होंने हमको बताया कि उनका अंत अब नज़दीक है। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray. वो कहने लगी चूंकि उनके जीवन के समाप्त होने में अब कुछ ही घंटे बाकी बचे हैं, इसलिए उन्होंने इस समय पूजा पाठ करना बंद कर दिया। She was not going to waste any more time talking to us, क्योंकि वो हमसे बातें करना चाहती थी और अपना समय बर्बाद करना नहीं चाहती थी, अर्थात हम लोगों के साथ बात करना चाहती थी। We we protested, हमने उनकी इस बात का विरोध किया कि वो ऐसा ना कहें, वो बहुत लंबे समय तक जिएंगी। But she ignored our protest, लेकिन उन्होंने हमारी विरोध की कोई परवाह नहीं की। She lay peacefully in bed praying and telling her beads. वो अपने बिस्तर पर शांतिपूर्ण तरीके से लेटी रहीं और अपनी माला को जपती रहीं। Even before we could suspect, her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless finger. इससे पहले कि हमें यह संदेह हो पाता कि हमारी दादी माँ, मेरी दादी माँ को कुछ हुआ है, उनके ओंठ जो मंत्र का जाप कर रहे थे वो रुक गए और उनके हाथ में जो माला थी, पूजा की माला थी, मंत्रों की माला थी, वो भी गिर गई। A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. उनके चेहरे पर एक शांतिपूर्ण पीलापन छा गया और हमने जान लिया कि वो मर चुकी हैं, उनकी मृत्यु हो चुकी है। We lifted her off the bed and as it customary laid her on the ground and covered her with a red shroud.
परंपरा के अनुसार हमने उनको बिस्तर से नीचे उतारा और उनको ज़मीन पर लेटाया और उनको लाल रंग के कफन से या किसी शॉल से उनको ढक दिया। After a few hours of mourning we left her alone to make arrangements for her funeral. कुछ घंटों के विलाप के बाद हम लोग उनकी अंतिम यात्रा की तैयारियों में लग गए। In the evening we went to her room with a crude stretcher to take her to be cremated. शाम के समय हम उनके कमरे में गए, वहाँ से हम उनका स्ट्रेचर लाए जिस पर ले जाकर उनको उनका अंतिम संस्कार किया जाना था। The sun was setting and had lit her room and veranda with a blaze of golden light. सूर्य अस्त हो रहा था और सूर्य की पीली पीली किरणें उनके कमरे में और बरामदे में आ रही थीं। We stopped halfway in the courtyard. हम आंगन में जाकर रुक गए। All over the veranda and in her room, right up to where she lay dead and stiff, wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat, sat scattered on the floor. लेखक कहता है कि हमें आधे ही आंगन में रुकना पड़ा, क्योंकि जैसे ही हम उनको लेकर आंगन में पहुंचे तो पूरा आंगन जो था वो बहुत सारे पक्षियों से, बहुत सारे गौरैया पक्षियों से भरा हुआ था। There was no chirping, लेकिन बिल्कुल शांत थी, बिल्कुल भी नहीं चहचहा रही थी। We felt sorry for the birds and my mother fetched some breads for them. जब हमने देखा चिड़ियों को तो हमने सोचा आज इनको खाने को नहीं मिला है इसलिए दुखी हैं, इसलिए चहचहा नहीं रही हैं, और इसलिए मेरी माँ उन्हें कुछ रोटी देने के लिए अंदर से रोटियां लेकर आई। She broke it into little crumbs. उन्होंने रोटियों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा। The way my grandmother used to, जैसा कि मेरी दादी माँ किया करती थी। And threw it to them, और पक्षियों को यह रोटी के छोटे-छोटे टुकड़े खाने के लिए डाल दिए। The sparrow took no, no notice of the board. बड़े ही आश्चर्य की बात है कि पक्षियों ने, गौरैया पक्षियों ने उन रोटी के टुकड़ों की ओर देखा तक नहीं। When we carried my grandmother's corpse off, they flew away quietly. जब हम अपनी दादी माँ को अंतिम संस्कार के लिए ले जा रहे थे, they flew away quietly, वे शांतपूर्ण तरीके से बिल्कुल चुपचाप वहां से उड़ गईं। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. और अगली सुबह मैंने देखा कि रोटी के टुकड़े वहीं पड़े हुए थे और जो नौकर था उनको साफ कर रहा था और डस्टबिन में डाल रहा था। Dear student, this is the complete reading of this lesson, The Portrait of a Lady. I hope you understand this chapter very well. This is the first chapter. I will make you read the another chapter the next day. Please read the lesson, understand the meaning and the summary of the lesson.
And have a nice day. Bye bye.